दोस्तों, डायरेक्टर सोनल जोशी के डायरेक्शन में बन रही मूवी सुखी, यानी कि shilpashetty की मूवी का ट्रेलर मैंने देखा और उसी का ट्रेलर का रिव्यू आप तक लेकर आया हूँ कि कैसा है ट्रेलर, आप लोगों को क्या मूवी देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए, क्योंकि ये मूवी दोस्तों 21 या 22 सितंबर को रिलीज़ हो रही है थिएटर घरों में, सिनेमा घरों में रिलीज़ हो रही है। एंड गाइज, इसका जो ट्रेलर है वो एक बहुत सिंपल सी स्टोरी है गाइज। shilpashetty एक हाउस वाइफ बनी हुई है जो रोज रोजगार के काम होते हैं घर के, जैसे हस्बैंड के लिए खाना बनाना, बच्चों के टिफ़िन पैक करने, कपड़े धोने, अपने ससुर जी को संभालना, दवाई देना, ना जाने और कितने सारे काम जो भी हाउस वाइफ करती हैं। अब वो इस ज़िंदगी से बोरिंग हो चुकी हैं। वो कहती है यार मेरी ज़िंदगी में क्या है, कुछ नहीं है, मुझे एक ब्रेक चाहिए प्लीज़, मैं इस रोज़गार के काम से दुखी हो चुकी हूँ। उसकी एक बेटी है जो कि 14-15 साल की है और गाइज उसके एग्ज़ाम है 2 महीने बाद। उसकी फ्रेंड्स का फ़ोन आता है कि चलो सुखी हम घूमते हैं दिल्ली आ जाओ, हम फंक्शन करते हैं, अपनी लाइफ को थोड़ा बदलो। तो वो अपने हस्बैंड को कहती है कि मुझे जाना है दिल्ली। उसका हस्बैंड कहता है बेटी के एग्ज़ाम है, तुम्हें बिल्कुल हमारी टेंशन नहीं है, तुम कैसी माँ हो यार, तुम्हें ब्रेक चाहिए, तुम्हारे अंदर संस्कार नाम की चीज़ है कि नहीं है। सो वो उनको बिना बताए उस ज़िंदगी से तंग आए, वो चली जाती है दिल्ली अपने फ्रेंड्स के साथ। और गाइस फिर एहसास होता है उनके हस्बैंड और उसकी बेटी और जो ससुर होते हैं कि यार जिसको हम घर बैठे बैठे ये कर दे, वो कर दे, ये ला दे, ये दिया, सो वो जब अपने आप काम करना पड़ता है तब पता चलता है। ये बात तो दोस्तों 100% मानी गई है, जब तक चीज़ आपको मिलती रहती है हम उसे कदर नहीं करते, उसकी कदर नहीं करते। जब वो हमसे दूर चली जाती है फिर हमें उसका उस चीज़ का एहसास होता है। सो गाइज ऐसी वो चली जाती है दिल्ली। दिल्ली में जाकर दोस्तों फिर करती है अपनी फ्रेंड्स के साथ पार्टी शार्टी, और उधर दूसरी तरफ उसका हस्बैंड आटा गूंद रहा है, रोटियां बना रहा है और कभी बाहर से लाकर बर्गर खा रहे हैं बाप बेटी। तो पड़ोसन आके कहती है कि बर्गर खाने से गांठें पड़ जाती है, फिर उसको कब्ज हो जा रही है, फ्लश में जोर लगा रहा है। ओ हो हो यार, ये सीन काफ़ी मज़ेदार लग रहे थे देखने में, हंसी भी आ रही थी। और दूसरी तरफ एक मूवी आई थी राधिका आप्टे सुरवीन चावला की, मेरे को नाम नहीं याद आ रहा, अजय देवगन डायरेक्ट की थी। तो श-, उसमें वो चीज़ थोड़ी सी मुझे लगी कि हाँ भाई वो चीज़ का यार उस मूवी का नाम क्या था, दिमाग में खूब रहा है बट आ नहीं रहा है मेरे को दिमाग में। एंड गाइज वो चीज़ मेरे को लगी थोड़ी सी कुछ अडल्ट मीनिंग सी लग रही थी बाद में जो सीन से, बाकी जैसे गालियाँ निकालना, जो भी जो अपनी फ्रेंडों के जो फ्रेंड्स के साथ जो वन मोर शॉट, जो दारू दूरू पी रही, जो एंजॉय कर रही है, हॉर्स राइडिंग वगैरह सब ये shilpashetty करती है और अपनी ज़िंदगी को, लाइफ को खुल के जीती है। सो आप लोगों जो लेडीज़ हैं, आप लोगों ने किसने ऐसा काम किया है? क्या आप अभी भी उसी लाइफ में जी रहे हो? सो अगर आप जी रहे हो तो आपको एक बार ये मूवी देखनी पड़ेगी, क्योंकि जिसका नाम है सुखी। और इस मैं मूवी के ट्रेलर, ट्रेलर को मैं अगर रेटिंग की बात करूं, मैं पाँच में से 3.5 स्टार देना चाहूँ, चाहूँगा। तो मुझे लगता है कि ये मूवी सिनेमाघरों में तो लोग कम ही जाएंगे देखने, चलना भी इसका मुश्किल है। अगर ओटीटी पर लाते जी फाइव या तो चल सकती थी दोस्तों, क्योंकि इस तरह की मूवीज़ तुम्हें पता है कि आजकल ऑडियंस जहां जवान का बोलबाला है, जवान एक महीना भर रुकने वाली नहीं है, उसके साथ तुम ये मूवी ला रहे हो तो आप समझ ही सकते हो। दूसरी तरफ दोस्तों आपको पता ही है कि और बहुत सारी मूवीज़ आ रही हैं, तो आपका क्या टेक है, आपको देखा है कि नहीं देखा? अगर नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैं डाल दूंगा ट्रेलर का, आप देख लीजिएगा। सो thank you दोस्तों, जल्द मिलेंगे, टिल then bye bye.